आदि पुरुष में अपना नाम खराब करने के बाद प्रभास लेकर आए अपना नया प्रोजेक्ट जो कि केजीएफ यूनिवर्स से जुड़ा हुआ है। एंड सच बोले तो मेकर्स का कॉन्फिडेंस देखो भाई साहब, जो पहली बार इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की किसी डायरेक्टर ने ऐसी हिम्मत की है कि सुबह पाँच बजे अपना टीजर लेकर आए, जिस वक्त सारे लोग सोए हुए होते हैं। लेकिन ये सुबह सुबह वाला फंडा केजीएफ के टाइम भी काम आया था, जब फर्स्ट डे फर्स्ट शो सुबह चार बजे का लगाया गया था और वो भी हाउसफुल था। बात करें टीजर की तो प्रभास का पूरा लुक रिवील नहीं किया गया है एंड साथ में म्यूजिक जो कि केजीएफ से काफ़ी ज़्यादा हटके है, but at the same time जो बैकग्राउंड दिखाए जा रहे हैं, जो कलर स्कीम यूज की गई है वो पूरी तरह केजीएफ के यूनिवर्स को जस्टिफाई करती है। जैसे लोग यहाँ दिखाए जा रहे हैं ये किसी अफ्रीकन कंट्री का पार्ट लग रहा है, जिससे काफ़ी सारे थ्योरीज रिवील हो रहे हैं। एंड ये salaar कोई एक फिल्म नहीं होने वाली, 28 सितंबर को इसका फर्स्ट पार्ट सीज फायर आएगा। सो ये फिल्म एक से ज़्यादा पार्ट में बनेगी। सीज फायर का मतलब नहीं पता तो, तो इसका मीनिंग होता है दो पार्टी के बीच में वॉर न करने का एग्रीमेंट, और साथ ही में salaar का मीनिंग होता है लीडर और कमांडर। इस मूवी का बजट 200 करोड़ बताया जा रहा है, तो देखने की बात ये होगी कि 100 करोड़ बजट वाली केजीएफ से ये कितनी अच्छी होगी। टीजर में जो डायलॉग मारा गया है काफ़ी अच्छा लगा कि लायन, चीता, टाइगर, एलिफेंट बहुत ज़्यादा डेंजरस है, लेकिन जुरासिक पार्क में नहीं। तो यहाँ salaar को सीधा सीधा डायनासोर से कंपेयर किया गया है। टीजर का लेंथ सिर्फ और सिर्फ एक मिनट छियालीस सेकंड का है और टीजर काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड बहुत से लोग इसे केजीएफ से भी कंपेयर कर रहे हैं, जो कि ऑब्वियस है क्योंकि salaar में भी केजीएफ की तरह फुल मास एक्शन होने वाला है।